हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आप सब कैसे हैं? मैं आशा करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे और आप सबका पढ़ाई भी अच्छा से चल रहा होगा। हम लोग पढ़ने वाले हैं एक्सरसाइज पाँच, जो पाँच पॉइंट एक पढ़ने वाले हैं, जिसमें संतत असंतत दिखाना है कि कौन फलन संतत है और कौन फलन असंतत है, उसी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो देखिए, सबसे फर्स्ट नंबर ये संतत असंतत का कुछ थ्योरी पढ़ लेते हैं। तो याद रखिएगा 5.1 में आता है संतत असंतत जांच करने के लिए, जो एग्जाम में तीन या पाँच नंबर के आएंगे। ठीक है, बने रहिए वीडियो में। देखिए सबसे फर्स्ट नंबर इसमें जान लेते हैं सीमा। इसका थ्योरी देख लीजिए, सीमा जिसको नहीं कहते हैं लिमिट। क्या बोलते हैं? लिमिट। याद रखिएगा, तो लिमिट याद रखिएगा तीन होता है। लिमिट कितना होता है? तो तीन होता है। कौन कौन लिमिट होता है? तो याद रखिएगा, एक लेफ्ट लिमिट होता है, लेफ्ट लिमिट, ठीक है। दूसरा हो जाता है डायरेक्ट लिमिट, डायरेक्ट लिमिट। तीसरा होता है राइट लिमिट। कोई दिक्कत तो नहीं है, याद रखिएगा। पहला लेफ्ट लिमिट, दूसरा डायरेक्ट लिमिट और तीसरा याद रखिएगा राइट लिमिट। कोई तो दिक्कत नहीं है। अब देखिए इसमें, इसमें लिखेंगे क्या, तो देखिए इधर लिमिट, लिमिट एल टी लिखे तो लिमिट समझिएगा, ठीक है। एल टी लिखे लिमिट कहिएगा। एच टेंस टू यहाँ पर जीरो होता है, इसका थ्योरी होता है, याद रखिएगा। एफ देखिएगा, एफ फलन, एफ का मतलब क्या होता है? फंक्शन, तो फलन शॉर्ट में, तो ए माइनस एच होता है, ए माइनस एच। जबकि यहां पर लिखेंगे याद रखिएगा limit h tends to zero, याद रखिएगा एफ ए प्लस यहां पर एच होता है, क्योंकि राइट में इधर जाते हैं तो प्लस होता है, जबकि लेफ्ट में जाते हैं तो ऋणात्मक होता है। इसके वजह से ए माइनस एच दिखा है और यहाँ पर ए प्लस एच दिखा है। कोई तो दिक्कत नहीं है, बनाएंगे क्वेश्चन आप खुद समझ जाइएगा, ठीक है। अब देखिए इसमें क्या करते हैं, एक्स बराबर जीरो डायरेक्ट हो जाता है, क्योंकि जीरो लेकर नहीं बनाया जाता, क्योंकि डायरेक्ट मान रखा जाता है, इसकी वजह से डायरेक्ट लिमिट होता है, कोई तो दिक्कत नहीं है। अब देखिए ये तो आप समझ गए होंगे। चलिए आगे की तरफ हम लोग बढ़ते हैं क्वेश्चन पर। अब ध्यान रखिएगा, और एक थोड़ा इससे पीछे बता दें कि संतत असंतत याद रखिएगा तीन लिमिट है। कौन कौन है? एक याद रखिएगा लेफ्ट लिमिट, अभी बताएं लेफ्ट लिमिट, और दूसरा कौन बताएं, दूसरा डायरेक्ट लिमिट, ठीक है, डायरेक्ट लिमिट, और तीसरा कौन बताए, तो याद रखिएगा राइट लिमिट।
याद रखिएगा, ठीक है। संतत कब कहेंगे, असंतत कब कहेंगे, याद रखिएगा जब तीनों का मान अगर बराबर आ जाए, ठीक है, तीनों का मान बराबर आ जाए तो याद रखिएगा वो संतत होगा। क्या होगा? जब तीनों का मान, नोट में लिखना है तो लिख सकते हैं, जब, जब तीनों का मान, तीनों, तीनों का मान याद रखिएगा, क्वेश्चन नोट है, जब तीनों का मान, मान बराबर हो, हो तो वह फलन, तो वह फलन, वह फलन क्या होता है? तो संतत होता है, संतत होता है, याद रखिएगा। अभी क्या बोले, जब तीनों का मान बराबर आए, जैसे इसका भी मान एक आ रहा है, इसका भी मान एक आ रहा है, दूसरा और तीसरा का भी मान एक आ रहा है, तो याद रखिए तीनों का मान अगर बराबर आएगा तो उस फलन को कहिएगा संतत। याद रखिएगा, क्या कहिएगा? संतत। जब तीनों का मान अलग अलग आ रहा है, जैसे इसका मान एक आया है, इसका मान दो आया है, इसका मान एक आया है, तो बताइए तीनों बराबर है? तीनों बराबर नहीं है, तो उसको कहिएगा असंतत। समझ गए होंगे, कोई दिक्कत तो नहीं है, ठीक है। अब याद रखिएगा किसी क्वेश्चन में मात्र दो ही लिमिट हो, जिसमें सिर्फ दिया रहे लेफ्ट और डायरेक्ट, तो याद रखिएगा दो ही दिया रहेगा लिमिट, तो दोनों का मान बराबर आएगा तो संतत होगा, जबकि दोनों का मान बराबर नहीं आएगा तो याद रखिएगा वो फलन क्या हो जाता है, असंतत हो जाता है। इतना तक कंप्लीट है, कोई दिक्कत तो नहीं है। चलिए आगे की तरफ नहीं बढ़ते हैं, क्वेश्चन की तरफ नहीं बढ़ते हैं। देखिए क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन कह रहा है कि सिद्ध कीजिए कि फलन एफ एक्स, क्या दिया है, फलन एफ एक्स, पहला क्वेश्चन है, फलन एफ एक्स बराबर दिया है फाइव एक्स माइनस थ्री, ठीक है, एक्स बराबर जीरो पर भी जांच करना है, एक्स बराबर माइनस थ्री पर भी जांच करना है, एक्स बराबर और क्या कर रहा है पाँच पर भी आपका संतत की जांच करना है, संतत है कि नहीं है। याद रखिएगा तीनों पर जांच कर कर आपको बताना है। हम एक पहले बताएंगे, फिर दो बताएंगे, फिर तीसरा भी बताएंगे, तो याद रखिए पारापारी निकालेंगे हम, ठीक है। तो देखिए सबसे फर्स्ट नंबर में क्या करेंगे, तो पहले ये क्वेश्चन ध्यान रखिए, यही फलन दिया है, यही क्वेश्चन है आपका।
एफ एक्स बराबर फाइव एक्स माइनस थ्री, कितना कितना पर जांच करना है, तो एक्स बराबर जीरो पर जांच करना है, एक्स बराबर माइनस तीन पर जांच करना है और एक्स बराबर पाँच पर भी जांच करना है। तो देखिए पहले लिखेंगे यहाँ पर केस फर्स्ट, क्योंकि तीन गो दिया है ना, तो इसके वजह से केस फर्स्ट मान लेंगे। एक्स बराबर जीरो पर संतत, तो संतता की जांच करनी है। क्या करनी है, जांच करनी है, लिखेंगे जांच करनी है, ठीक है, लिख देंगे। अब देखिए इसको लिखेंगे तो अब पारापारी वही लिमिट लेकर चलेंगे, तो कौन लिख लीजिएगा पहले, कोई दिक्कत नहीं है। लेफ्ट लिमिट, लेफ्ट लिमिट में, लेफ्ट लिमिट में चलेंगे तो याद रखिएगा अभी लिखवाए हैं L T H tends to zero आ F आ ए माइनस एच दिलवाए हैं, लिखवाए हैं वहां पर limit F A minus H, A क्या है, जिस पर जांच करने के लिए आएगा वो मान हो जाएगा। जैसे जीरो पर जांच कर रहे हैं तो जीरो यहाँ पर ए की जगह पर होगा, याद रखिएगा ये ए नियतांक है तो वहीं रखेंगे, ठीक है। एच के जगह पर ये जीरो रख देंगे क्योंकि एच टेंस टू जीरो दिया है, ठीक है। कैसे, तो एफ एक्स, एफ एक्स के जगह पर क्या दिया है, यहाँ पर लिख देंगे H tends to zero F x लिखेंगे। एफ एक्स, अब बताइए एफ एक्स का मान क्या दिया है, तो यहाँ पर limit H tends to zero, F x बराबर कितना है, तो याद रखिएगा पाँच एक्स और माइनस तीन दिया है। अब बताइए यहाँ पर लिखेंगे L T H tends to zero, अब एक्स की जगह पर क्या रखना है, तो एफ एक्स, एक्स की जगह पर दिया है ए माइनस एच, तो ए की जगह पर अब क्या कर देंगे, अब देखिए पाँच एक्स के जगह पर लिखना है, तो एक्स की जगह पर लिखना है तो ए, ए कितना दिया है, तो जीरो पर जांच कर रहे हैं तो जीरो यहाँ पर रख दीजिएगा, जीरो और माइनस एच, अब माइनस कितना है तो तीन है। तो अब इसको हल करेंगे तो देखिए L T H tends to zero, जब एच टेंस टू एच का मान रख दीजिएगा तो लिमिट हट जाता है। तो अब देखिए एच का मान भी रख देते हैं, तो देखिए रखेंगे तो कितना हो जाएगा, तो देखिए पाँच, ये जीरो और माइनस एच का मान जीरो रख दीजिए, जीरो। अब बताइए यहाँ पर माइनस तीन, तो अब बताइए जीरो से मल्टीप्लाई कीजिएगा तो क्या हो जाएगा आपका, जीरो और माइनस तीन बराबर आपका आया क्या चीज़, माइनस तीन, ठीक है। आगे देखिए, अब देखिए इसको बनाते हैं राइट लिमिट, कौन सा, तो राइट लिमिट, राइट लिमिट।
में। तो राइट लिमिट में क्या करेंगे, ध्यान दीजिएगा, L T H tends to zero आ F आ ए प्लस यहाँ पर एच लिखेंगे, ठीक है। क्वेश्चन क्या दिया है, वही दिया है, तो क्वेश्चन लिखेंगे L T H tends to zero, question पाँच एक्स माइनस तीन दिया है, तो वैसा ही लिख देंगे, ठीक है। अब यहाँ पर L T H tends to zero, अब देखिए यहाँ पर पाँच दे दिए, एक्स की जगह पर क्या लिखना है, ए प्लस एच लिखना है, क्योंकि एफ एक्स है ना, तो ए प्लस एच लिखना है। ए किस पर जांच करना है, तो जीरो पर, तो जीरो प्लस एच हो जाएगा, क्या हो जाएगा, जीरो प्लस एच लिखेंगे। अब माइनस तीन है क्योंकि तीन यहाँ पर देख रहे हैं, ठीक है। आगे देखिए फिर कितना होता है, तो एल टी, अब देखिए ये एच का मान रख देते हैं, तो रखते हैं तो जीरो, तो पाँच गुना जीरो माइनस जीरो माइनस तीन। अब इसको हल करेंगे तो देखिए इसका भी मान कितना आ गया, पाँच गुना जीरो से करिएगा तो जीरो बराबर क्या बचा, तो माइनस तीन ही बचा, ठीक है। आगे देखिए अब डायरेक्ट लिमिट में, डायरेक्ट, डायरेक्ट लिमिट, तो डायरेक्ट लिमिट में नहीं क्या हो जाएगा, तो डायरेक्ट इसमें मान रख देंगे। जैसे डायरेक्ट लिमिट में एल टी आई यहाँ पर एच टेंस टू नहीं, एक्स बराबर जीरो, क्योंकि जीरो पर जितना पर दिया रहेगा उतना रख देंगे यहाँ पर जीरो, डायरेक्ट नहीं एफ एक्स नहीं होता है, ठीक है, एफ एक्स। अब देखिए L T S X S X लिखना है, एच नहीं एक्स, क्या लिखना है, एक्स बराबर जितना पर जांच करना है वही लिखेंगे। तो क्वेश्चन कितना है एफ एक्स का, तो पाँच एक्स और माइनस तीन है, कोई दिक्कत नहीं है। अब यही वाला मान रख दीजिए, तो पाँच एक्स की जगह पर जीरो रखना है, माइनस तीन, तो अब बताइए यहाँ पर क्या होगा, जीरो और माइनस तीन, तो माइनस तीन। अब बताइए ये तीनों का मान बराबर आ रहा है, तो देखिए लेफ्ट लिमिट का भी आया है माइनस तीन, राइट लिमिट के भी आया है माइनस तीन और डायरेक्ट लिमिट का भी आया है माइनस तीन। ये आपका तीनों का मान बराबर है, इसके वजह से एक्स बराबर लिखेंगे जीरो पर क्या चीज़ है, संतत है, याद रख लीजिएगा क्या है, तो संतत है, ठीक है। केस फर्स्ट नहीं बन गया, अभी नहीं समझ में आया होगा तो इस क्वेश्चन को उतार लीजिए, फिर केस अगला पढ़ाता रहे, ठीक है। देखिए केस दो नंबर चलते हैं, तो केस यहां पर लिख रहे हैं दो, ठीक है। कितना पर जांच करने के लिए, जीरो पर तो जांच कर दीजिए कि संतत है। अब देखिए जांच कर रहे हैं माइनस तीन पर, कितना पर, तो एक्स बराबर लिखेंगे कि माइनस तीन पर संतता की की जांच करनी है, जांच करनी है, ठीक है। अच्छा तरह से लिखते रहिए, ये सब्जेक्टिव आता है, ठीक है। देखिए अब लेफ्ट लिमिट पहले कोई भी लिमिट निकाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेफ्ट लिमिट में, लेफ्ट लिमिट में तो कैसे निकालेंगे, ध्यान दीजिएगा। L T H tends to zero, left right में एच टेंस टू जीरो मानते हैं, तो लेफ्ट है तो एफ ए माइनस एच होता है, क्योंकि राइट में प्लस होता है, ध्यान रखिएगा ये, ठीक है। तो यहाँ पर L T H tends to zero लिखेंगे, ये एफ, एफ है तो एफ फलन, ये एफ, एफ की जगह पर क्या हो जाएगा, तो एक्स नहीं हो जाएगा, तो एफ एक्स नहीं हो जाएगा। तो अब बताइए एफ एक्स यहीं पर लिख देंगे ऐसे, L T H tends to zero, F x के जगह पर क्या हो जाएगा, तो यह दिया है पाँच एक्स माइनस तीन क्वेश्चन दिया है, ठीक है। अब बताइए ये दिया है तो एक्स की जगह पर क्या रखना है, ए माइनस एच रखना है, लेकिन ए हम बताए हैं जिस पर जांच कर रहे हैं वही हो जाता है। तो अब बताइए यहाँ पर किस पर जांच कर रहे हैं, तो माइनस तीन पर जांच कर रहे हैं, तो माइनस तीन रखना है ए की स्थान पर। तो अब यहाँ पर रखिए L T H tends to zero, पाँच गुना क्या कर देंगे, एक्स की जगह पर ए, तो माइनस तीन, आइए प्लस कि माइनस है तो माइनस है, क्योंकि लेफ्ट है ना, इसके वजह से। ध्यान से देखते रहिए, अभी नहीं समझ में आया है तो वहीं लिख दे रहे हैं। फिर ए माइनस एच क्या लिखेंगे, ए माइनस एच, फिर माइनस तीन, अब फिर समझ जाइएगा। देखिए अब इसको, अब देखिए limit h tends to zero, पाँच, यहाँ पर पाँच लिख दिए, क्या लिखिए पाँच, पाँच, ये ए, ए हम बताए हैं कितने पर जांच कर रहे हैं, तो माइनस तीन पर, माइनस तीन प्लस की माइनस, तो माइनस है एच, क्योंकि लेफ्ट न है तो यहाँ पर माइनस एच, ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब माइनस तीन, अब देखिए एच का भी मान रख देते हैं तो कितना हो जाएगा पाँच, ये माइनस तीन, ये माइनस जीरो, माइनस तीन। इसको देखिए अब हल करेंगे तो माइनस पंती पंद्रह हो जाएगा, तो माइनस पंद्रह और माइनस तीन बराबर आ गया माइनस अठारह। आपका आंसर कितना आया माइनस अठारह। अब देखिए राइट लिमिट का, राइट लिमिट में लिमिट में तो देखिए राइट लिमिट में क्या करते हैं, ध्यान से देखिए, L T H tends to zero, L T का मतलब लिमिट एफ आ ए प्लस एच होता है इसमें, ठीक है। तो L T H tends to zero, ठीक है, यहाँ पर एफ एक्स लिखेंगे, एफ एक्स के जगह पर कितना हो जाएगा, L T H tends to zero. Question क्या दिया है, तो वही है, तो पाँच एक्स माइनस तीन बराबर L T H tends to zero. एक बार दिखा दिया है, एक के स्थान पर क्या रखना है, जिस पर जांच कर रहे हैं वहीं रखेंगे। तो पाँच यहाँ पर लिख देंगे, याद रखिएगा एक्स की जगह पर ए प्लस एच है, तो माइनस तीन और प्लस एच, कोई दिक्कत तो नहीं है, माइनस तीन। अब इसको हल करेंगे तो याद रखिएगा, अब एच का भी मान रख दीजिए, तो पाँच ये माइनस तीन और प्लस जीरो और माइनस तीन है, तो इसको भी हल करेंगे तो कितना आ जाएगा, पच्चीस के पंद्रह और माइनस हो जाएगा तीन, तो ये भी अठारह आ गया, कोई तो दिक्कत नहीं है। अगला देखिए डायरेक्ट लिमिट, डायरेक्ट लिमिट में, तो डायरेक्ट लिमिट में क्या बोले हैं, लिमिट एच टेंस टू नहीं, यहाँ पर एक्स बराबर जीरो हो जाएगा, तो एक्स बराबर जीरो नहीं, जिस पर जांच कर रहे हैं, किस पर जांच कर रहे हैं, तो माइनस तीन पर जांच कर रहे हैं, तो यहाँ पर लिख देंगे ये एफ एक्स, कोई दिक्कत तो नहीं है। अब बराबर लिमिट ए एक्स बराबर माइनस तीन, एफ एक्स के जगह पर क्या है, तो पाँच एक्स माइनस तीन है, तो डायरेक्ट रखिए, तो पाँच गुना माइनस तीन माइनस तीन, पाँच तीन के पंद्रह, तो माइनस पंद्रह माइनस तीन बराबर ये भी माइनस अठारह। अब बताइए इस पर भी ये लेफ्ट का भी माइनस अठारह, राइट का भी माइनस अठारह और डायरेक्ट का भी माइनस अठारह, ये आ गया, तीनों का मान बराबर है। तो लिख देंगे कि x बराबर, यहाँ पर लिखेंगे नीचे, ध्यान रखिएगा नीचे लिखिएगा कि x बराबर माइनस तीन पर संतत है लास्ट में, कोई दिक्कत तो नहीं है ना, समझ गए, ठीक है, उतार लीजिए। केस थर्ड भी बता देते हैं आपको। देखिए अब कितने पर जांच करना है, तो करना है अब फाइव पर। यहां पर लिख देंगे कि x बराबर प्लस पाँच पर संतता की, संतता की जांच करनी है। क्या करनी है, तो जांच करनी है।
कि संतत है कि नहीं है, ठीक है। लेफ्ट लिमिट, लेफ्ट लिमिट में, तो लेफ्ट लिमिट में क्या हम बताएं हैं, L T h tends to zero F A minus H, ठीक है, L T h tends to zero F x, x के जगह पर, एफ एक्स के जगह पर कितना है क्वेश्चन लिख देंगे, L T h tends to zero, समझ गए होंगे, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर लिख देंगे पाँच एक्स माइनस तीन, ठीक है, L T h tends to zero, ठीक है। अब एक्स के जगह पर क्या लिखेंगे, ए माइनस एच, लेकिन ए का मान क्या हो जाएगा, पाँच पर जांच कर रहे हैं तो पाँच लिखेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर पाँच, यहाँ पर लिख देंगे पाँच और माइनस एच बराबर माइनस है माइनस तीन, अब बराबर करेंगे। अब एच का भी मान रखना है तो एच के मान रख दीजिए, तो पाँच, ये पाँच माइनस जीरो अब माइनस तीन, इसका आंसर कितना आया, तो देखिए पचास पच्चीस और माइनस तीन करेंगे, पच्चीस और माइनस तीन करेंगे तो कितना आ जाएगा, तो याद रखिएगा पच्चीस और माइनस तीन आपका करेंगे तो आपका आएगा कितना, तो बाईस, कोई तो दिक्कत नहीं है, पच्चीस माइनस तीन बाईस। आगे देखिए राइट लिमिट में, राइट लिमिट में L T h tends to zero और फास्ट बनाने आ जाएगा आप लोग को, ठीक है, जैसे बना रहे हैं वैसे ही बनाते हैं। अब देखिए यहाँ पर प्लस कर दिए, अब L T h tends to zero यहाँ पर लिखिएगा एफ एक्स, ठीक है। अब L T h tends to zero, ठीक, क्वेश्चन है पाँच एक्स माइनस तीन, पाँच एक्स माइनस तीन, एक्स की जगह पर क्या हो जाएगा, पाँच और प्लस जीरो हो जाएगा, तो जीरो कहाँ, तो एच के जगह पर, तो अभी नहीं रखना है, तो सिर्फ ऐसे लिखना है L T, L T h tends to zero पाँच, और यहाँ पर पाँच पर जांच कर रहे हैं, पाँच और प्लस एच हो जाएगा माइनस तीन, ठीक है, कोई तो दिक्कत नहीं है। देखिए ए की जगह पर कितना पाँच रख दिए, अब देखिए एच का भी मान रखिए पाँच, पाँच प्लस जीरो माइनस तीन, ये भी हल करेंगे तो कितना आएगा आपका बाईस आया, पचास पच्चीस माइनस तीन नहीं करेंगे तो कितना आएगा बाईस आएगा, कोई दिक्कत नहीं है। डायरेक्ट लिमिट देखिए, डायरेक्ट लिमिट में, डायरेक्ट लिमिट में क्या हो जाएगा, तो एल टी एक्स बराबर पाँच रखेंगे क्योंकि डायरेक्ट होता है, डायरेक्ट लिमिट में डायरेक्ट रखते हैं। अब बताइए यहाँ पर लिख दिए एक्स बराबर एच नहीं, क्या रखेंगे, एक्स बराबर पाँच। क्वेश्चन कितना है तो पाँच एक्स माइनस तीन है, रखेंगे तो देखिए डायरेक्ट पाँच गुना एक्स की जगह पर पाँच रखिए, माइनस तीन करिए तो पच्चीस और माइनस तीन करेंगे, ये भी बाईस। अब बताइए ये भी तीनों का मान क्या आ गया, बाईस बाईस आया, लेफ्ट का भी बाईस, राइट का भी बाईस और डायरेक्ट का भी बाईस। ये भी क्या है तो एक्स बराबर पाँच पर संतत है, यही आपको जांच करना है, संतत है। यही आपका पाँच नंबर का क्वेश्चन आएगा, ठीक है, याद रखिए, इसको अच्छे तरह से बना लीजिएगा, ठीक। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा तथा नए हैं चैनल पर तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। जय हिंद दोस्तों।